पीरियड्स के दिनों में क्या use किया जाए, इसे लेकर सारी औरतें आजकल कंफ्यूज होने लगी हैं और हो भी क्यों ना। पैड्स के अलावा भी अब कई सारे options बाजार में आने लगे हैं। अब इसी से जुड़ा एक आम सा कंफ्यूजन है कि पीरियड्स में पैड्स और menstrual cup में से कौन सा सही है। ऐसे में knowledge की कमी में ऐसे options अपनाने लगते हैं जो कई बार उन्हें सूट नहीं करते और उनकी तकलीफ बढ़ जाती है। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं प्रीति यादव आप सभी को यही बताऊंगी कि पीरियड्स के दौरान आप पैड्स और menstrual cup में से किसका use करें। आइए फ्रेंड्स जानते हैं कि पीरियड्स में आपको कौन सी चीज use करनी चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे sanitary pad. दोस्तों sanitary pads को सैनिटरी नैपकिन या मेंस्ट्रुअल पैड भी कहा जाता है। भारत में ज्यादातर औरतें पीरियड्स के दौरान sanitary pads का ही इस्तेमाल करती हैं। sanitary pads कॉटन या दूसरे फैब्रिक से बना होता है जिसमें ऑब्जर्वेंसी यानी लिक्विड सोखने की क्षमता ज्यादा होती है। ये कुछ इंच लंबी होती है जो पाँच से छह घंटे तक ब्लीडिंग को सोख सकते हैं। sanitary pads को पैंटी पर चिपकाकर इसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन कुछ औरतों को sanitary pads के इस्तेमाल के साथ कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसलिए आप sanitary pads को पीरियड साइकिल के दौरान इस्तेमाल करने से घबराने लग जाती है। वैसे तो sanitary pads के बहुत सारे फायदे होते हैं। sanitary pads पैंटी में चिपकाने के कारण वो अपनी जगह से हिलता डुलता नहीं है और आप आराम से कहीं भी आ जा सकती हैं। आप sanitary pads को रात में पहन के सो भी सकती हैं। वहीं हैवी पीरियड्स में sanitary pads menstrual cup की तुलना में ज़्यादा देर तक चलता है और sanitary pads के कई सारे options मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। और अगर sanitary pads के नुकसान की बात करें तो sanitary pad बहुत पतले होते हैं और अगर वो अच्छे क्वालिटी की नहीं है तो आपको लीकेज का भी डर बना रहता है। साथ ही साथ sanitary pads पहनकर आप स्विमिंग नहीं कर सकते हैं। sanitary pads एनवायरनमेंट में डिस्पोज करने पर एनवायरनमेंट को नुकसान भी पहुंच जाता है। sanitary pads कभी-कभी चलने फिरने के दौरान सिकुड़ भी जाते हैं, जिससे कि आपके जो अंडरगारमेंट्स हैं वो खराब भी हो सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि menstrual cup क्या है, उसके फायदे कौन से होते हैं और उसके नुकसान कौन से होते हैं। तो फ्रेंड्स, menstrual cup सुनने में शायद नया नया सा लगे, लेकिन इसका इस्तेमाल बहुत पहले से होता आ रहा है। लेकिन अवेयरनेस की कमी के कारण ज़्यादातर औरतें इसके बारे में नहीं जानती हैं। वैसे तो menstrual cup के बहुत सारे फायदे होते हैं। menstrual cup आपको सस्ता भी पड़ता है। इसे आप इस तरीके से समझ सकती हैं कि कप को आप कई बार इस्तेमाल कर सकती हैं, जिसके कारण एक बार पैसे लगाने के बाद आपको अब कई महीनों तक खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जबकि पैड एक बार use करने के बाद आप दोबारा उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। पैड्स और menstrual cup में से menstrual cup को डिस्पोज नहीं करना पड़ता है, तो इस तरीके से ये इको फ्रेंडली भी होता है। साथ ही साथ इससे ब्लड की लीकेज होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है और आप menstrual cup को बारह घंटे तक इस्तेमाल कर सकती हैं। साथ ही menstrual cup के साथ आप बड़ी ही आसानी से स्विमिंग भी कर सकती हैं और menstrual cup use करने से पीरियड्स के दौरान आने वाली बदबू भी आपको नहीं आती है। अगर menstrual cup के नुकसान की बात करें तो आपको menstrual cup को प्राइवेट पार्ट में डालने और निकालने के लिए उंगलियों का इस्तेमाल करना पड़ता है। इसके बाद कप में जमा हुए ब्लड को डंप करना पड़ता है, जो कि थोड़ा झंझट वाला काम हो सकता है।
इसके बाद आपको menstrual cup को इस्तेमाल करने के बाद गर्म पानी में बॉईल करना पड़ता है ताकि उसमें जो भी बैक्टीरिया अवेलेबल है वो आसानी से ख़त्म हो जाए। इसके अलावा अगर आपको फाइब्रॉइड है तो menstrual cup को वजाइना में फिट करने की भी आपको प्रॉब्लम होने लग जाती है। वहीं अगर आप आईयूडी गर्भ निरोधक को अपना रही हैं तो menstrual cup निकालते वक्त धागा खिंच सकता है और आईयूडी अपनी जगह से हट सकता है और menstrual cup के लेटेक्स से आपको एलर्जी की भी प्रॉब्लम हो सकती है। आइए फ्रेंड्स, अब हम ये जानते हैं कि आखिर दोनों में से कौन सा आपके लिए सबसे ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो सकता है। लेकिन अगर पैड्स और menstrual cup की तुलना की जाए तो menstrual cup सबसे कम इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि menstrual cup को प्राइवेट पार्ट में डालना थोड़ा बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, जिस कारण औरतें इसे इस्तेमाल करने से घबराने लगती हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो पैड्स और menstrual cup में menstrual cup ही सबसे ज़्यादा सेफ होता है। Menstrual cup एक बेल के आकार का मुलायम और लचीले लेटेक्स का बना हुआ एक कप होता है। Menstrual cup को कई बार आप यूज़ कर सकती हैं। एक रिसर्च में ये भी पाया गया है कि पैड्स और menstrual cup में menstrual cup से लीकेज का रिस्क भी सबसे ज़्यादा कम होता है। Menstrual cup का दाम लगभग चार सौ रुपये है, जो कि आपको कई महीनों के खर्च से छुट्टी दे देता है। वही sanitary pad आपको हर महीने या दो महीने में एक बार जरूर खरीदने पड़ते हैं। वही sanitary pad को प्राइवेट पार्ट में अंदर डालने की ज़रूरत नहीं होती, जिससे कि आपको यूरिनरी इन्फेक्शन होने का खतरा कम हो जाता है। लेकिन sanitary pads के इस्तेमाल से आपको रैशेस की भी समस्या हो सकती है, लेकिन menstrual cup से रैशेस की प्रॉब्लम नहीं होती है। मैंने आपको आज की इस वीडियो में menstrual cup और sanitary pad दोनों के फ़ायदे और नुकसान बताए, साथ ही साथ दोनों की तुलना भी करके बताया, ताकि अगली बार आपके लिए इन दोनों में से कुछ भी खरीदना ज़्यादा इजी रह सके। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अब अगर आपको ये जानना है कि पीरियड्स क्यों आते हैं, तो इसके लिए आप अपनी स्क्रीन पर आ रही हमारी इससे रिलेटेड वीडियोस को देख सकती हैं, जिसमें हमने इस बारे में अच्छे से बताया है। इसके अलावा आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।